हेल्लो फ्रेंट्स वेलकम टू थरीसिक्स्टी कनेक्स फाइन्स आएम यॉर होस सॉरभ सकसेना तो फ्रेंट्स आप लोग कैसे हैं आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप इस टॉक में आप रिटेल केटेगरी के अंदर IPO कैसे apply कर सकते हैं मेरे पास काफी टाइम से कमेंट्स आ रहे हैं कि इस पर एक डेमो वीडियो बनाया जाए तो आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि retail individual category में IPO कैसे apply कर सकते हैं अप स्टॉप के माध्यम से जो भी steps आज मैं आपको दिखाऊंगा वो steps similar रहेंगे upstop के mobile app पर भी तथा यह steps more or less same रहेंगे दूसरे brokers और discount broker के app और website पर भी जैसे कि जिरो था fivepasa.com एंजल broken fires and grow friends चलिए अब हम start करते हैं आज का वीडियो आज का वीडियो कि तो फ्रेंड से की लाइव डेमो है तो फ्रेंड्स आपको कुछ बात ही याद रखनी है किसी भी IPO में apply करने से पहले आपको NSC की website पर आना है उसके बाद आपको home product equity and IPO initial public offering पर क्लिक करना और जितने भी IPO active होंगे वह आपको यहाँ पर list में दिख जाएंगे आज हम card trade की बात कर रहा है जो 9th of August को issue start हो रहा है and 11th of August issue close हो रहा है तो यह एक example है आपको जिस भी IPO में apply करना है आप उसका start and end date देखेंगे और उसके उपर click करेंगे उस issue या उस IPO के बारे में पूरी information यहाँ पर आ जाएगी जो भी उसकी details है कब वो open हो रहा है कब वो close हो रहा है उसकी phase value कितनी है सबसे important अगर आपको red hearing prospect पढ़ना है तो यह card rate tech का red hearing prospect है तो जिस भी आप IPO में apply करना है प्लीज आप उसको ध्यान से पढ़ लें उसके risk को समझ लें उसका PE ratio क्या है EPS क्या है उस share का growth plan क्या है उसके competitors कौन कौन से हैं उसकी marketing strategy क्या है क्या policies है वो आपको ध्यान से पढ़ना है इसके इंदर पूरी details होगी यह लगबर 340 pages का document है लेकिन कुछ key sections आपको पढ़ना है company के बारे में and company की growth के बारे में तो friends चलते हैं अप स्टॉप की website पर यदि आपके पास mobile app है तो आप mobile app पर भी login कर सकते हैं यहां आप आ जाएंगे upstock.com पे यहां पे आप अपना user id and password डालेंगे stock की site पर एंटर कर जाएंगे यहां पे आप trade funds and invest एक option देख रहे हैं आपको invest पर क्लिक करना है जब आप invest पर क्लिक करेंगे आपको different option मिलेंगे कि आपको mutual fund में invest करना है इन दो के ओपर मैं बाद में वीडियो बना दूँगा if you are interested कि किस तरीके से apply होता है वाट आज की वीडियो में हम focus करते हैं आप यूज के बारे में initial public offer इस पर क्लिक कर देते हैं invest in IPO यहां पे जितने भी ongoing IPOs से उनकी list आजाएगी जैसे दो IPOs 11 अगस को close हो रहे हैं बाकी IPOs की यह end date है 12 अगस को अगर डेमो के लिए card trade tech limited को लेंगे अगर आपको और details जाननी है तो IPO details पे भी आप क्लिक कर सकते हैं जो almost 3000 क्रोर का आप यहां पे IPO का size देख रहे हैं यह OFS है तो इस तरह की details आपको अजनी है किसी भी IPO में apply करने से पहले बिना IPO के risk को समझे आपको किसी भी IPO में apply नहीं करना है क्लिक apply पर क्लिक कर दिया है तो friends आप यहां पर देख सकते हैं यह message IPO window time का which tells कि IPO window available रहेगी 10 a.m. से 5 p.m. on given trading date और यह card rate tech का minimum quantity यहां define करी गई है यहां पर minimum quantity बताई गई है यह price range है तो आप कोई भी 1585 से लेके 1618 तक 3 bits एंटर कर सकते हूं यह IPO size है और मुस्ट 3000 CR का यहां अपना UPI डाल सकते हैं आप देख लीजिए कौन-कौन से UPI करेंट्ली अप इस टॉक्स सपोर्ट करता है तो यह list है बंदन बैंक आई-पी आई-एक्सिस यस बैंक क्योंकि इस डेज बहुत लोग इस टाइम एपलाई कर रहे हैं थ्रूं पेमेंट वालेट के थूं तो आप देख सकते हैं सब लार्ज बैंक सपोर्टेड हैं और भीम UPI यहां पर सपोर्टेड हैं अगर आप देखें आप इसमें भीम UPI के भी थूं कर सकते हैं बाकी सब मेजर बैंक यहां पर सपोर्टेड हैं यहां पर आप अपनी UPI ID को एंटर करतेंगे तो मैं अपनी UPI PI ID Enter कर देता हूँ PI ID Enter कर दी है अब मैं यहाँ पर अपना इंवेस्टर टाइप सेलेट कर लेता हूँ यहाँ पर इंडिविज्विज्वल ही ओप्शन अवैलेविल है डिस्काउंट ब्रोकर हर एक डिस्काउंट ब्रोकर उनली रिटेल कैटिगरी का ओप्शन प्रोवाइट करता है यदि आपको जानना है आप किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर के थूँ HNI कैटिगरी में कैसे अप्लाई कर सकते हैं तो आप मुझे कमेंड कर सकते हैं इसका एक मैं सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो बनाता हूंगा कि किस तरीके से आप जिरोधा अप स्टॉप, फाइब पैसा, फायर, एंजर ब्रोकिंग या ग्रोव एप के थूँ HNI कैटिगरी में आइप्लाई कर सकते हैं आप मैं बिट डाल देता हूं चुकि यह IPO ओवर सब्सक्राइब होने के पूरे पूरे चांसेज हैं तो मैं यहां पर एक सिंगिल लॉटी अप्लाई कर रहा हूं यहां बन डाल देता हूं बिट प्राइस यदि कोई भी IPO ओवर सब्सक्राइब होता है तो आप प्लीज प्राइस पे cutoff प्राइस पे खिलिक कर दें याणि maximum जो भी उसकी रेज़ है वो यहां पे select हो जाएगी यदि आप maximum रेज़ सिलेक्ट नहीं करना चाहते हैं तो आप 3 बिट प्लेस कर सकते हैं और इस तरीके से add another bit क्लिक कर के आप दो और बिट को एंडर कर सकते हैं विड डिफरेंट प्राइस जो उसका प्राइस रेंज है 1580 से 1680 तर और आप उसके अंदर अपनी बिट कॉंटिटी या लॉट नंबर भी चेंज कर सकते हैं जो भी 3 बिट आप डालते हैं यह एक अंडर्टेकिंग है जिसमें बताया गया है मैंने आरेच पी जो वेक मैंने आपको पीडियों दिखाया था रेडियरिंग प्रॉस्पेक्ट का कि उसको मैंने ध्यान से पढ़ लिया है मैं एक एलिजिबिल पिठर हूँ एस पर सेवी रेगुलेशन 2009 तो मैं इसको चैक बॉक्स को टिक कर देता हूं और मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूं कि नेक्स्ट स्क्रीन पर आपके पास आपका इन्वेस्टर टाइप आ जाएगा आपकी यू आईटी आ जाएगी जस्ट पार कंफर्मेशन एंड कितना एमांट आप पे करेंगे और यति आपने एक से ज्यादा यानि मैं किम थ्री बिट्स प्लेस करें हैं तो हर एक बिट म प्लेस किया है और कितना एमांट आपको पे करना है तो चूंकि मैंने एक ही बिट प्लेस करी है विद दे कट आफ प्राइज तो यह बिट यहां पर शो हो रही है अब मैं कनफर्मेंड अप्लाई पर क्लिक कर दूना हूं यह जो भी स्टेप्स मैं आपको दिखा रहा हूं यह स्टेप्स आप स्टॉक के मोबाईल अप पर भी सेम रहेंगे और यह स्टेप्स पूर्लेस सेम रहेंगे दूसरे डिसक्राउंट ब्रोकर में UPI के थूआ फ्रो आप्लाई करने के लिए चाहें वो जिरोधा हो चाहें वो फो चाहें वो एंजल ब्रोकिंग 5-1 या चाहे कोई और डिस्काउंट रो करो मैं कंफर्मेंट अप्लाई पर क्लिक कर देता हूं यहां मैंने अप्लाई कर दिया है यहां मेरी अप्लिकेशन हो गई है और नेक्स स्क्रीन पर यह शो कर रहा है कि यूपी ऑइंद पेइमेंट पेंटिंग है तो आपका जिस भी बैंक का मुब के अमाउंट की मोर दन 14,000 और उसको आपको उस मोबाईल अप में जाके एप्रूफ करना है अब आप आई पियों में फिर ओन गोईंग आई पियों में क्लिक करेंगे और यहां आप अपनी व्यू अप्लिकेशन देख सकते हैं और यहां पर आ रहा है एक्सेप्टेड यहां पर एक्सेप्टेड बाई इंबेस्टर आ जाएगा और जो भी उस आई पियों की लाज़ डेट है आपको उससे पहले अप्लाई करना है अप इस्टॉक का कट आफ टाइम लाज़ डे का फाइव ट्लॉक है बट प्लीज आप ट्राइए करें 415 या मैक्सिमम 425 तक आ आप अपना IPO request प्लेस करते हैं यदि आपका कोई भी question है आप इस टॉक या IPO में कैसे apply किया जाएगा थ्रू आप स्टॉक या किसी और discount broker का तो आप अपना question मेरे comment box में पूछ सकते हैं जिसका मैं और मेरी team respond देने की जल्दी से जल्दी कोशिश करेगी अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बैल आइकन को क्लिक करते हैं जिससे मेरा जो भी वीडियो यूट्यूब चैनल पर पब्लिश होता है उसकी सूचना या notification आपके पास सबसे पहले पहुंचे तो थैक्यू फ्रेंज चैनल आपके लिए नहीं कि वीडियो बाइ